Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं Diathermy के बारे में बताने जा रही हूँ। दोस्तों, जैसा कि इलेक्ट्रोथेरेपी के बारे में फर्स्ट वीडियो में बताई हूँ, ये सेकेंड पार्ट है इलेक्ट्रोथेरेपी का, जिसके अंतर्गत इलेक्ट्रोथेरेपी में क्या होता है कि विद्युत की मदद से चिकित्सा किया जाता है पेशियों की गहराई तक। इसके अंतर्गत इलेक्ट्रोथेरेपी के अंतर्गत diathermy, diapulse therapy, ultrasound therapy, infrared range therapy, ultraviolet range therapy आता है, जिस जिसमें से मैं Diathermy के बारे में आज बता रही हूँ। यह इलेक्ट्रोथेरेपी का पार्ट टू वीडियो है, पार्ट वन आ जा करके आप देख सकते हैं चैनल के Playlist में। तो चलिए जानते हैं आज के टॉपिक Diathermy के बारे में। दोस्तों, Diathermy क्या है? यह एक प्रकार का विद्युत चिकित्सा विधि है, यानी विद्युत के माध्यम से चिकित्सा किया जाता है, एक प्रकार का विद्युत चिकित्सा विधि है। इसके अंतर्गत विद्युत धारा प्रवाह के माध्यम से ऊष्मा उत्पन्न की जाती है, यानी विद्युत धारा का प्रवाह करके ऊष्मा उत्पन्न की जाती है मांसपेशियों की गहराई तक, यानी इसका उपयोग जो है ऊतकों की गहराई तक घाव भरने के लिए किया जाता है। Diathermy का उपयोग किसके लिए किया जाता है? ऊतकों की गहराई तक घाव भरने के लिए Diathermy का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, Diathermy को उसके तरंगों के आधार पर तीन प्रकारों में बांटा गया है: long wave diathermy, short wave diathermy and microwave diathermy. दोस्तों, वर्तमान में शॉर्ट व microwave diathermy का ही अधिक प्रयोग होता है। लॉन्ग वेव Diathermy यानी दीर्घ तरंग Diathermy का प्रयोग बहुत ही पहले पुराने समय में होता था। आधुनिक समय में short wave और माइक्रोवेव का अधिक प्रयोग होता है, इसलिए मैं इन्हीं दोनों का प्रयोग बताऊंगी। सबसे पहले बात करूंगी short wave diathermy यानी अल्प तरंग Diathermy क्या है। दोस्तों, short wave diathermy में इस चिकित्सा में एक उच्च आवृत्ति हाई फ्रीक्वेंसी वाले विद्युत धारा द्वारा अधिक गहराई में स्थित ऊतकों को ऊष्मा प्रदान की जाती है। अधिक गहराई में स्थित ऊतकों को ऊष्मा प्रदान की जाती है, कैसे? हाई फ्रीक्वेंसी वाले विद्युत धारा प्रवाह करके। इस विधि में विद्युत धारा बिना ज्वलनशील प्रक्रिया के गहरे ऊतकों में ऊष्मा के रूप में परिवर्तित हो जाती है। इसकी आवृत्ति दोस्तों सत्ताईस दशमलव तीन तीन मेगाहर्ट्ज है। इसके उपचार का तरीका जो है इसकी आवृत्ति सत्ताईस दशमलव तीन तीन मेगाहर्ट्ज़ है। इसमें उपकरण तीव्रता उस समय तक बढ़ाते रहते हैं, जो उपकरण की तीव्रता है, short wave diathermy है, उसकी तीव्रता तब तक बढ़ाते रहते हैं जब तक कि मरीज को चोटग्रस्त भाग पर गर्मी महसूस न होने लगे, तब तक उस पर हम विद्युत धारा का प्रवाह करते रहेंगे हाई फ्रीक्वेंसी थे से। ठीक है, इस उपचार का तरीका दोस्तों, जैसा कि short wave diathermy के उपचार का तरीका दो प्रकार का होता है, capacitor field method and cable method. Capacitor field method में क्या होता है कि जिस जगह पर चोट लगा है या जहाँ पे उपचार करना है, उस अंग के दोनों तरफ तौलिए को दोहरा लपेट करके, दोहरा मोड़ करके लगा दिया जाता है। फिर उस पर दोनों तरफ से विद्युत धारा छोड़ने वाले इलेक्ट्रोड लगा दिए जाते हैं। फिर बिना हानिकारक प्रभाव से इसके द्वारा धारा को रोगी के ऊतकों में उच्च तीव्रता, उच्च तीव्रता यानी हाई फ्रीक्वेंसी से गुजारा जाता है। ये था आपका capacitor field method short wave diathermy का। है केबल मेथड। केबल मेथड में क्या होता है कि इसमें दोनों का लाभ मिलता है, यानी कि इलेक्ट्रोड्स तथा चुंबकीय क्षेत्र का लाभ, इसमें दोनों का लाभ उठाते हैं। अंत में स्थिर विद्युत क्षेत्र को उष्मा से सीधा उपयोग किया जा सकता है, जबकि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड गहराई तक उष्मा देने में लाभदायक होता है। दोस्तों, इसके केबल की लंबाई जो है पाँच मीटर तक रखी जाती है। इसके उपचार की अवधि 10 से 30 मिनट चोट की प्रकृति के आधार पर होता है। यदि तीव्र सूजन है तो पाँच से दस मिनट दिन में दो बार इसको दिया जाता है। दोस्तों, इससे यानी कि short wave diathermy से क्या लाभ मिलता है, इसके प्रभाव क्या होते हैं इसको करने से, तो short wave diathermy के प्रभाव हैं, इसमें टेंडन, मांसपेशी, हड्डियों आदि की जो सूजन होता है उसमें इसका उपयोग किया जाता है।
एंड बैक्टीरियल संक्रमण को दूर किया जाता है। मांसपेशी खिंचाव को जल्दी सामान्य बनाता है, मांसपेशियों को आराम पहुंचाता है। यह दर्द को कम करता है क्योंकि यह तंत्रिकाओं पर प्रभाव डालता है और ऊतकों के चयापचय को बढ़ाता है, रक्त परिसंचरण को भी यह बढ़ाता है। अब बात करते हैं, ये तो था short wave diathermy के दो प्रकार, capacitor field method and cable method. अब नेक्स्ट है microwave diathermy यानी सूक्ष्म तरंग Diathermy. इसमें क्या होता है दोस्तों कि इस विधि में विद्युत चुंबकीय तरंग का प्रयोग किया जाता है। इसका प्रयोग विद्युत चुंबकीय तरंग का प्रयोग किया जाता है। और जो सूक्ष्म तरंगे होती हैं, ये विद्युत चुंबकीय तरंगे कैसे होती है, सूक्ष्म तरंगे होती हैं। इन सूक्ष्म तरंगों को ही बोला जाता है डेसीमीटर तरंगे के रूप में इनको जाना जाता है। इन तरंगों की लंबाई बारह दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर होती है। कितना होती है तरंगों की लंबाई? बारह दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर होती है इन तरंगों की लंबाई। किसका? माइक्रोवेव तरंगों की। इसकी आवृत्ति जो होती है नौ सौ मेगाहर्ट्ज से पच्चीस सौ मेगाहर्ट्ज तक होती है। इसके उपचार का तरीका क्या होता है दोस्तों कि इसमें व्यक्ति को दस से बीस सेंटीमीटर दूर रखा जाता है और इसका समय दस से तीस मिनट होता है, रोज इसको किया जाता है। दो सौ वाट धारा प्रवाहित किया जाता है रोज इसमें, ठीक है। इसका प्रभाव क्या होता है, इससे क्या लाभ होता है कि जिस मांसपेशी में रक्त और पानी की मात्रा अधिक होती है उसका उपचार इस विधि से किया जाता है, यानी microwave diathermy से। और यह क्या करता है, क्योंकि यह वसा को कम और मांसपेशियों को अधिक ऊष्मा प्रदान करता है, मांसपेशियों की ऐंठन को कम करता है, बैक्टीरियल संक्रमण से बचाव करता है, रक्त परिसंचरण को बढ़ाता है, आंखों के लिए अधिक हानिकारक होता है। तो दोस्तों ये था Diathermy के बारे में, जिसके अंतर्गत आपने microwave, short wave diathermy, long wave diathermy and microwave diathermy के बारे में जाना।
और नेक्स्ट वीडियो में यानी इलेक्ट्रोथेरेपी के अंतर्गत अभी मैंने Diathermy के बारे में बताया, अभी diapers therapy, ultrasound therapy, infrared therapy, ultraviolet range therapy बचा हुआ है, जिसमें से नेक्स्ट वीडियो यानी पार्ट थर्ड में मैं बताऊंगी। ये पार्ट टू है, पार्ट थर्ड में डायपर्स थेरेपी के बारे में बताऊंगी। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक भी शेयर कीजिए दोस्तों, क्योंकि S P K V S N V S C L T U P T G T P G T और अन्य सभी स्टेट के T G T P G T में जो भी Physical education से रिलेटेड सिलेबस होता है इसी के अंदर सब आते हैं। तो उन सिलेबस के अकॉर्डिंग मैं स्टेप बाय स्टेप सभी वीडियोज बना रही हूँ, जिससे आपको एक जगह सभी टॉपिक्स, एक किस कोई भी youtube चैनल है वो सिलेबस के अकॉर्डिंग स्टेप बाय स्टेप कोई भी वीडियो नहीं बनाया है। तो मैं सभी सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी वीडियोज स्टेप बाय स्टेप बना रही हूँ कि आपको कोई दिक्कत ना हो। तो दोस्तों बने रहिए मेरे चैनल पे कंटिन्यू, और सभी टॉपिक्स स्टेप बाय स्टेप आते रहेंगे। दोस्तों यदि चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।